हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Dr. Arpana और आप सब लोगों का स्वागत है एक बारी फिर से मेरे यूट्यूब चैनल में। मैं शेयर करती हूं आप लोगों के साथ कुछ health tips, साथ ही हम बात करते हैं कुछ बीमारियों के बारे में, कैसे उनके Symptoms के साथ डील किया जाए और homeopathy कैसे आपको मदद कर सकती है। तो दोस्तों, आज हम लोग बात करेंगे जॉन्डिस के बारे में। तो इससे पहले कि ये टॉपिक मैं शुरू करूँ, आप लोगों से कहना चाहूँगी, अगर आपने मेरा चैनल अभी तक नहीं सब्सक्राइब किया तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल बटन को दबाना ना भूलें, ताकि मैं जब भी कोई वीडियो पब्लिश करती हूँ या जब भी मैं live Q&A session में हूँ तो आप लोगों तक नोटिफिकेशन पहुँच पाए और आप भी मुझे ज्वाइन कर सके। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं आज का टॉपिक जॉन्डिस। तो जॉन्डिस क्या है? जॉन्डिस का मतलब है कि आपके लिवर सेल्स में, लिवर में जो लिवर के सेल्स हैं उसमें इन्फ्लेमेशन हो जाना इन्फेक्शन के कारण से, और उस वजह से जो आपका बिलीरुबिन है, सीरम बिलीरुबिन है, वो बिलीरुबिन की मात्रा बॉडी में बढ़ जाती है। तो क्या-क्या इसके Symptoms होते हैं? तो बिलीरुबिन की मात्रा बढ़ जाती है, तो बिलीरुबिन पिगमेंट येलो कलर का होता है। तो आप देखते हैं जो आईज़ का हमारा ये जो वाइट ऑफ the आई है, ये इसमें पीला हो जाता है। जॉन्डिस को पीलिया भी कहते हैं इसीलिए। और जो हमारा ये पाम है, जो ये पामर पार्ट है, यहाँ पे भी येलोइश हो जाता है। तो स्किन में भी येलोइंग होती है, बट जनरली एशियंस के स्किन में वो पता नहीं चलता है, बट स्किन भी येलोइश टिंज आ जाता है। और जितना जितना आपका बिलीरुबिन ज़्यादा है, उतना ही ज़्यादा आपको जितने भी वाइट है स्किन, जितना भी आपके बॉडी में वाइट एरिया है, जैसे आँखें हैं, आँखों के अंदर का जो ये पार्ट है और ये जो हथेलियाँ हैं, तो इनमें येलो कलर दिखने लगता है। इसके Symptoms क्या-क्या होते हैं? भूख नहीं लगना, खाने का एकदम मन नहीं करना, कभी-कभी right side of the abdomen जहाँ लिवर है वहाँ हल्का-हल्का सा दर्द रहना, जो मोशंस होते हैं वो स्टूल्स थोड़ा सा क्ले कलर का होना और उसमें भी uh, थोड़ा सा जो कलर है थोड़ा सा वाइटिश के टुवर्ड्स होना, तो ऐसा हो सकता है। और यूरिन बहुत ज़्यादा डार्क कलर का रहना, तो ये कुछ इसके साइन एंड Symptoms हैं। मेनली ये एक सेल्फ लिमिटिंग डिजीज़ है, यानी कि अगर आप खाने पीने पे थोड़ा सा ध्यान दें, रेस्ट करें, तो ये ऑटोमेटिकली ही ये फिर ठीक हो जाता है। तो इस पे हमें क्या-क्या ध्यान किस बात का रखना है कि एक तो ये जो आपको हेपेटाइटिस जॉन्डिस होता है, मेनली गंदे खाने से या गला, अगर आप गंदी जगह से आप खाना कुछ खा रहे हैं और हाइजीन को मेंटेन नहीं वहाँ पे किया है, पानी गंदा है, तो ऐसे कारण से ये सब बीमारियाँ हो सकती है। और इसमें हमें क्या जनरल मेजर्स क्या इसमें हमें अपनाना होता है, तो हमें देखना है कि अगर जॉन्डिस आपको हुआ है तो जो आप खाना खाएंगे, एक तो उसमें लिक्विड डाइट बहुत ज़्यादा होना चाहिए। तो जितना आप लिक्विड डाइट लेंगे तो उतना ही जो ये एक्सेस ऑफ बिलीरुबिन है आपके बॉडी में, आपके ब्लड स्ट्रीम में, तो वो फ्लश आउट होगा, पहली चीज़। दूसरी चीज़, खाना भी थोड़ा सा सेमी सॉलिड लेंगे, पूरा सॉलिड खाना नहीं लेना, थोड़ा सा सेमी सॉलिड, जैसे कि खिचड़ी वगैरह है।
तो थोड़ा सा पतला लेंगे खिचड़ी, तो उससे भी आपको मदद मिलेगा कि आपका जो एक्सेस ऑफ सीरम बिलीरुबिन है वो आपके बॉडी से ठीक से निकल पाए। साथ में रेस्ट करना ज़रूरी है, थोड़ा सा रेस्ट करिए ताकि जो लिवर सेल्स में इन्फ्लेमेशन हुई है इन्फेक्शन के कारण से वो रीजनरेट हो पाए, वो ठीक हो पाए। अब homeopathy में कुछ मेडिसिन्स हैं जो बहुत ही हेल्पफुल है जॉन्डिस के केस में। सबसे पहला है हमारा chelidonium, C H E L I D I N O U M। तो चेलिडोनियम मदर टिंचर दिया जाता है जब आपको जॉन्डिस की परेशानी है, हेपेटाइटिस है, जॉन्डिस है और साथ में भूख वगैरह बहुत कम हो गई है, खाने का मन नहीं कर रहा, लॉस ऑफ एपेटाइट है, और तो चेलिडोनियम मदर टिंचर दिया जाता है। साथ में अगर आपको कई बारी होता है कि गर्म खाना अगर खाने का मन करे और साथ में बहुत ज़्यादा थकावट है, बहुत ज़्यादा वीकनेस है और जो right side of the abdomen है, लिवर के जगह में जलन जैसा अगर दर्द होता है तो साथ में आर्सेनिक एल्बम ले सकते हैं। फिर हमारी मेडिसिन है फॉस्फोरस। फॉस्फोरस में अगर आपको ठंडा खाना ज़्यादा पसंद आता है और ठंडा खाना आपको अच्छा लगता है, जो आपको स्टूल्स हो रहे हैं बहुत ज़्यादा ऑफेंसिव यानी कि बहुत ज़्यादा उसमें से स्मेल आ रही है, तो ऐसे में साथ में फॉस्फोरस भी मेडिसिन दी जाती है और लिवर टॉनिक भी इसमें दिया जाता है ताकि लिवर को बेसिकली थोड़ा सा रेस्ट मिले और मेनली जो इन्फ्लेमेशन या इन्फेक्शन हो रहा है वो ठीक हो जाए। और दोस्तों जॉन्डिस में हमेशा ध्यान रखना है कि डाइट पे आपको सबसे ज़्यादा ध्यान देना है, क्योंकि जैसा मैंने बताया ये एक सेल्फ लिमिटिंग डिजीज़ है। तो अगर आप डाइट पे ध्यान देंगे, रेस्ट लेंगे और साथ में मेडिसिन्स ले लेंगे तो ये जल्दी से ही ठीक हो जाएगा। और कई लोगों में क्या होता है कि उनको बार बार जॉन्डिस का अटैक होता है, ऐसा भी होता है कि हर जैसे हर सीज़न में हर बारी गर्मियों में उनको जॉन्डिस हो जा रहा है, तो अगर ऐसा केस है तो उस केस में चियोनैंथस एक मदर टिंचर है जो बहुत ही उपयोगी है, C H I O N A T H U S। तो चियोनैंथस मदर टिंचर अगर बार बार आपको जॉन्डिस हो रहा है, एवरी सीज़न आपको जॉन्डिस हो जाता है, तो उस केस में रिकरिंग जॉन्डिस के लिए चियोनैंथस एक अच्छी मेडिसिन है। तो दोस्तों मेडिसिन्स के बारे में मैं आप लोगों को थोड़ा बहुत इंडिकेशन मैं दे देती हूँ, मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी ज़रूर लिख दूँगी। बट देखिए मेडिसिन्स के बारे में ज़्यादा जानना है तो उसके लिए ज़रूरी है कि आप कॉमेंट सेक्शन में अपने सिम्टम्स के बारे में ज़रूर मुझे लिख कर बताएंगे। साथ में आप मेरे साथ मेरे live Q&A में भी जुड़ सकते हैं और लाइव चैटिंग के थ्रू अपने क्वेश्चंस पूछ सकते हैं। तो दोस्तों मैं उम्मीद करती हूँ कि आज जो मैंने आप लोगों के साथ इन्फॉर्मेशन शेयर की जॉन्डिस के बारे में, आप लोगों ने इसको पसंद किया है तो इसको ज़रूर लाइक कर दीजिए, इसको शेयर करिए अपने फ्रेंड्स फैमिली सब लोगों के साथ ताकि सब इसका बेनिफिट उठा सके। और इस वीडियो को देखने के लिए, मेरे साथ जुड़ने के लिए आप सब लोगों का ढेर सारा धन्यवाद। अगर आपने मेरा चैनल अभी तक नहीं सब्सक्राइब किया तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल बटन को दबाना ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही। खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, स्वस्थ रहिए। Thank you.